और अब समाचार देखते हैं विस्तार से। बैंकों को जारी ताजा अधिसूचना में रिजर्व बैंक ने कहा है कि 29 नवंबर 2016 या उसके बाद वर्तमान में कानूनी रूप से मान्य नोटों के जमा कराने की कराने पर निकासी सीमा पर छूट दी जाएगी। बैंकों में वैध करेंसी नोटों को जमा करने के लिए लोगों को प्रोत्साहित करने की दिशा में यह कदम उठाया गया है। यानी अब अगर कोई व्यक्ति चार हजार रुपए की रकम दो हजार पाँच सौ, सौ, पचास, बीस या दस के वैध नोटों में जमा करता है तो उसके लिए निकासी सीमा चार हजार रुपए तक बढ़ जाएगी, जो चौबीस हजार रुपए की साप्ताहिक निकासी सीमा से ऊपर होगी। इस बीच रिजर्व बैंक ने विमुद्रीकरण और मुद्रा विनिमय से जुड़े ताजा आंकड़े जारी किए हैं। एक प्रेस विज्ञप्ति में आरबीआई ने कहा है कि 10 नवंबर से 27 नवंबर के बीच बैंकों में तैंतीस हजार नौ सौ अड़तालीस करोड़ रुपए बदले गए हैं। इसी अवधि में देश भर के बैंकों में आठ लाख ग्यारह हजार तैंतीस करोड़ रुपए जमा हुए हैं। इस तरह कुल मिलाकर इस दौरान देश भर के बैंकों में आठ लाख चवालीस हजार नौ सौ बयासी करोड़ रुपयों का बैंक में लेन देन हुआ। इसके अलावा जनता ने 10 से 27 नवंबर के दौरान अपने बैंक खातों से दो लाख सोलह हजार छह सौ सत्रह करोड़ रुपए निकाले हैं। इसमें बैंक काउंटर और एटीएम दोनों से निकाला गया पैसा भी शामिल है।